Bitcoin halving क्या है, क्यों है, कैसे होती है और कहां पर होती है, ये सारे के सारे जवाब आपको मिलेंगे इस वीडियो में। इसके साथ साथ bitcoin halving का क्या इफेक्ट पड़ता है Miners के ऊपर और bitcoin के प्राइस के ऊपर, ये भी हम देखेंगे आज के इस वीडियो में। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक कर सकते हैं और अपने दोस्तों से शेयर कर सकते हैं। और हाँ, इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप bitcoin halving के बारे में किसी से कुछ भी बात कर सकते हैं। इनफैक्ट उनको आप बता सकते हैं कुछ भी bitcoin halving के बारे में और आपके सारे के सारे डाउट क्लियर रहेंगे। ये प्रॉमिस है मेरा आपसे। तो अब स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। और हाँ, टीजेस हब ऐप में, जो कि भाइयों की ऐप है, उसमें एक बहुत ही मस्त गिवअवे चल रहा है। अगर आप चाहे तो पार्टिसिपेट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको ऐप का लिंक मिल जाएगा। कैसे हैं आप? मस्त, जबरदस्त, जिंदाबाद। नमस्कार, Sandeep है और crypto Point Hindi के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में बात करेंगे bitcoin halving की। तो सबसे पहले bitcoin halving क्या है? bitcoin halving एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें जो ब्लॉक का रिवॉर्ड है वो हाफ हो जाता है। अब सोचने वाली बात यह है कि bitcoin halving का रिवॉर्ड हाफ क्यों होता है और कब होता है। इस वक्त जब कोई एक ब्लॉक को माइन करता है bitcoin की, तो उसको साढ़े बारह bitcoin मिलते हैं। मतलब वो एक कंपनी हो सकती है, एक पूरा पूल हो सकता है, एक इंडिविजुअल का होना नामुमकिन बराबर है। एनीवे, तो अभी आपको हर 10 मिनट में जब एक ब्लॉक माइन होता है तो साढ़े बारह bitcoin मिलते हैं। अब उससे पहले आपको 25 bitcoin मिलते थे एक ब्लॉक के, और उससे पहले 50 bitcoin. तो 11-12 मई को जो bitcoin halving होने वाली है उसके बाद bitcoin के ब्लॉक का रिवॉर्ड हो जाएगा 6.25 bitcoin. मतलब आपको हर 10 मिनट में अब सिर्फ 6.25 bitcoin मिलेंगे। तो ये हो गया कि bitcoin halving क्या होती है, मतलब जो आपका ब्लॉक का रिवॉर्ड है वो हाफ हो जाता है। अब दूसरा क्वेश्चन आता है कि bitcoin halving होती कब है। bitcoin halving 2,10,000 ब्लॉक के बाद होती है, जो कि तकरीबन 4 साल का टाइम फ्रेम होता है 10 मिनट के हिसाब से। और जो दूसरी bitcoin halving हुई वो हुई 4,20,000वें ब्लॉक पे, और जो तीसरी होगी अब वो होगी 6,30,000वें ब्लॉक पे। बहुत ही सिंपल सा फंडा है। लेकिन बात आती है कि जो ब्लॉक का नंबर है डिफाइन कौन करता है, और जो 4 साल का टाइम है ये कौन डिफाइन करता है? क्या अभी जो Miners हैं या डेवलपर्स हैं वो करते हैं? जी नहीं। ये सारी की सारी बातें जब bitcoin बना था तब सतोशी नाकामोतो ने bitcoin के प्रोटोकॉल में इंटीग्रेट कर दी थी और बोला था कि हर 4 साल में ऐसा होगा। और अगर आपको देखना है अपनी आंखों के सामने कि ये कहाँ पे होता है, तो मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ bitcoin का कोड। तो इस वक्त आप देख सकते हैं bitcoin के कोड का वो सेगमेंट जहां पे रिवॉर्ड या सब्सिडी की बात हुई है, और इसी के नीचे हाविंग का फॉर्मूला भी है। तो अगर आप देखें यहाँ पर तो हर 2,10,000 ब्लॉक के बाद bitcoin halving होती है, और जो रिवॉर्ड है जिसको यहाँ पे सब्सिडी कहा गया है वो हाफ हो जाता है। इस कमेंट में साफ साफ लिखा है जिसका टाइम फ्रेम होगा वो 4 साल का होगा। इसलिए bitcoin halving हर 4 साल में होती है और 2,10,000 ब्लॉक के बाद होती है। तो आप ऐड कर सकते हैं कि कहां तक जाएगा। और हाँ, यहाँ पे एक बहुत ही अच्छा फन फैक्ट है कि सिर्फ 32 bitcoin halving होंगी और ये करीब सन 2140 में जाके होगा, तब जाके पूरे 21 मिलियन bitcoin माइन हो चुके होंगे और उसके बाद कोई भी bitcoin halving नहीं होगी। तो अभी तक हमने समझा कि bitcoin halving क्या है और ये कैसे होती है।
पर बड़ा क्वेश्चन ये आता है कि bitcoin halving होती क्यों है? मतलब सतोशी नाकामोटो को ऐसा कुछ bitcoin के कोड में लिखने की जरूरत क्या पड़ी? इसको समझने के लिए पहले हमें सतोशी नाकामोटो की सोच को समझना पड़ेगा कि उन्होंने bitcoin बनाया है क्यों। bitcoin तब बना जब पूरी दुनिया एक रिसेशन से गुजर रही थी और सतोशी नाकामोटो या उनकी टीम को या उन सबको लगा जो ये बैंक्स हैं ये करेंसी को लेकर इन पर ट्रस्ट नहीं किया जा सकता, क्योंकि ये जब चाहे जितना चाहे पैसा बना लेते हैं, छाप लेते हैं। उससे होता क्या है, उससे करेंसी की जो वैल्यू है वो गिरती है और इन्फ्लेशन बढ़ता है। सिंपल सी बात है। तो जो ये bitcoin halving होती है ये होती इसलिए है कि जो इन्फ्लेशन है उसको कंट्रोल में रखा जाए। इन्फ्लेशन या महंगाई को मैं आपको ऐसा समझाता हूँ। आज के डेट में आप पाँच रुपये से, चलो दस रुपये, पाँच बहुत कम हो गए, दस रुपये से एक बिस्कुट का पैकेट खरीद सकते हैं। और आने वाले टाइम में, मतलब पाँच साल में, दस साल में, आप उस दस रुपये से उस बिस्कुट के पैकेट को नहीं खरीद सकते। मतलब अब आपको शायद बीस रुपए लगेंगे या पचास रुपए लगेंगे, जितने भी लगेंगे, एग्जाम्पल है, लेकिन दस रुपए नहीं लगेंगे। तो जो उस दस रुपए की वैल्यू है वो कम हो गई। सतोशी नाकामोटो नहीं चाहते थे कि जो bitcoin करेंसी बना रहे हैं इस कॉइन की वैल्यू कम हो, इसलिए इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए और bitcoin की वैल्यू को मेंटेन करने के लिए सतोशी नाकामोटो ने bitcoin के कोड में हाविंग को इंट्रोड्यूस किया, ताकि bitcoin की सप्लाई है वो कम हो जाए और उसकी डिमांड बढ़ती रहे, या अगर डिमांड कॉन्स्टेंट भी रहती है तो भी जो सप्लाई है वो कम हो जाए ताकि उसकी वैल्यू है वो मेंटेन रहे। तो अब आप समझ गए कि हाविंग क्या है, कैसे होती है, क्यों होती है, मतलब हाविंग कॉन्सेप्ट क्यों आया। अब बात करते हैं हाविंग के हिस्टोरिकल डेटा की कि इससे bitcoin के प्राइस में क्या असर पड़ता है, और उसके बाद बात करेंगे कि इससे Miners को क्या असर पड़ता है। तो सबसे पहले बात करते हैं bitcoin halving जो अभी तक हुई है, दो हो चुकी हैं और अब तीसरी आने वाली है। इसके बाद bitcoin के प्राइस पे क्या असर पड़ता है। तो बिना चार्ट्स के अगर मैं बात करूं आपसे तो bitcoin के हाविंग के आसपास इतना कोई फर्क नहीं पड़ता bitcoin के प्राइस में। बहुत सारे रीजंस हैं कि लोग पहले समझते हैं कि हाँ ये कोड में लिखा है तो bitcoin halving होगी, इसको पहले से फैक्टर इन करके रखते हैं। लेकिन जैसे जैसे टाइम बढ़ता हाविंग के बाद, उसके बाद किसी पॉइंट में, चाहे एक साल हो चाहे एक साल कुछ दिन या महीने हो, उसके बाद bitcoin अपना ऑल टाइम हाई रीच करता है उस पर्टिकुलर टाइम के लिए। अब bitcoin के हाविंग का हिस्टोरिकल चार्ट देखते हैं कि जब इससे पहले दो बार हाविंग हुई तो उसके पहले और बाद क्या हुआ। तो जैसा कि आप इस चार्ट में देख सकते हैं, bitcoin की पहली हाविंग हुई थी 28 नवंबर 2012 को और उस टाइम पे bitcoin का रेट था बारह डॉलर बाईस सेंट। पहली bitcoin halving के बाद कोई मेजर सर्ज नहीं आया प्राइस में, लेकिन उसके तीन सौ अड़सठ दिन बाद bitcoin ने अपना ऑल टाइम हाई रीच किया जो कि था ग्यारह सौ अठहत्तर डॉलर। तो कहाँ बारह डॉलर और कहाँ ग्यारह सौ अठहत्तर डॉलर, इतना डिफरेंस, ऑलमोस्ट 9000 समथिंग परसेंटेज का इंक्रीमेंट आया था bitcoin के प्राइस में। लेकिन तीन सौ अड़सठ दिन, ऑलमोस्ट एक साल लग गया और उसके बाद करीब 408 दिनों के लिए हमें यहाँ पे बेरिश ट्रेंड देखने को मिला। तो ये हुआ पहली bitcoin halving के बाद। अब देखते हैं कि दूसरी bitcoin halving के बाद क्या हुआ। दूसरी bitcoin halving हुई 9 जुलाई 2016 को और उस टाइम पे bitcoin का प्राइस था six hundred fifty $67.61। और दूसरी bitcoin halving के बाद भी प्राइस एकदम से ऊपर नहीं गया। इनफैक्ट दूसरी bitcoin halving के बाद प्राइस थोड़ा नीचे गया और उसके पूरे 525 दिन बाद 16 दिसंबर 2017 को bitcoin ने अपना दूसरा ऑल टाइम हाई रीच किया, जो कि था 19,800 डॉलर। और उसके बाद फिर से एक बार 365 दिनों के आसपास बेरिश ट्रेंड या बेरिश मार्केट हमको देखने को मिला और अब तीसरी bitcoin halving आने वाली है। तो क्या होगा प्राइस पे इसका इम्पैक्ट आपके हिसाब से? मेरे हिसाब से हो सकता है कि प्राइस में थोड़ा बहुत डिप आए, लेकिन उसके छः महीने बाद, एक साल बाद या तीन महीने बाद इनफैक्ट इसका प्राइस ऊपर जाएगा ही जाएगा, क्योंकि bitcoin एक रेयर कमोडिटी है और जब तक लोगों को, मतलब ज़्यादा लोगों को इस बात का एहसास होगा तो प्राइस अपने आप ही ऊपर जाएगा, क्योंकि डिमांड और सप्लाई का बहुत ही सिंपल सा फॉर्मूला है। अब कितना ऊपर जाएगा ये एग्जैक्टली इस वक्त कोई नहीं बता सकता। बहुत सारे लोग, जैसे मैंने बोला पहले, बोलते हैं एक लाख डॉलर, दो लाख डॉलर, तीन लाख डॉलर जा सकता है, हो सकता है। जैसे जैसे लोगों को इसकी वैल्यू का पता चलेगा कि यार सही है, आप इसको प्रिंट नहीं कर सकते, इसको डुप्लीकेट नहीं कर सकते, यही रियल स्टोरेज ऑफ वैल्यू है, तब इसका प्राइस कहाँ तक जाएगा कोई नहीं बोल सकता। और हो सकता है कि हिस्ट्री रिपीट करे और इसके एक साल के अंदर अंदर bitcoin दोबारा से अपना ऑल टाइम हाई रीच करे, जो कि दो हिस्ट्री का देखा जाए तो एक बार 9000% था, एक बार 2000% था। तो इस बार अगर 1000% भी चला गया bitcoin तो आप समझ सकते हैं कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। अब बात करते हैं कि Miners के ऊपर इसका क्या इम्पैक्ट पड़ेगा। तो देखो, Miners का जो रिवॉर्ड है वो तो हाफ में कट हो गया। तो इस वक्त अगर वो 12.5 bitcoin माइन कर रहे हैं तो आने वाले टाइम पे सिर्फ 6.25 bitcoin ही माइन कर पाएंगे। मतलब जो उनकी कॉस्ट है वो उतनी लगेगी, लेकिन जो उनको रिवॉर्ड है वो कम मिलेगा। तो इससे अगर देखा जाए तो bitcoin का प्राइस पुश हो सकता है ऊपर अचानक से, लेकिन ये Miners ये सारी की सारी बातें पहले से ही दिमाग में लेके चलते हैं कि यार ऐसा होने वाला है, तो ये पहले से अपनी कॉस्ट को प्रेडिक्ट करके चलते हैं। तो इससे शॉर्ट टर्म पे शायद bitcoin का प्राइस अचानक से ऊपर नहीं जाएगा। Miners को, जो बड़े Miners हैं उनको इतना घाटा नहीं होगा, वो लॉस को झेल लेंगे, लेकिन जो छोटे Miners हैं वो इससे फॉर श्योर हट जाएंगे। लेकिन जिस हिसाब से टेक्नोलॉजी एडवांस हो रही है तो ऐसा भी हो सकता है कि हमको हायर स्पीड के एसिक माइनर देखने को मिले चीपर प्राइस में, तो उससे थोड़ा बहुत जो ये प्राइस का बैलेंस है ये आ सकता है bitcoin के प्राइस में। तो ये भी एक फैक्टर है। इसके साथ साथ लॉन्ग टर्म में शायद Miners अपने bitcoin को नहीं बेचेंगे ताकि वो बाद में bitcoin के प्राइस को ऊपर पुश कर सके। और यही हमने देखा हाल्विंग के हिस्टोरिकल चार्ट से, जहां पे शुरुआत के कुछ टाइम तक bitcoin का प्राइस उतना ऊपर नहीं गया, लेकिन अचानक से उसके बाद उसने अपना ऑल टाइम हाई रीच किया उस पर्टिकुलर हाल्विंग के बाद। तो ये इस बार होगा, ज़रूर होगा, कब एग्जैक्टली कोई नहीं जानता। तो that's it, इतना ही था आज के वीडियो में। होपफुली आपके हाल्विंग के सारे के सारे डाउट इससे क्लियर हो गए होंगे कि हाल्विंग क्या होती है, क्यों होती है, कब होती है, कैसे होती है, Miners पे इसका क्या इंपैक्ट पड़ता है और जो प्राइस है इस पे क्या इसका इंपैक्ट पड़ता है। तो ऐसे इतना था आज की वीडियो में। आशा करता हूँ कि आपने आज की वीडियो से bitcoin halving के बारे में जरूर सीखा होगा। और अगर कोई आपसे पूछे कि bitcoin halving क्या होती है तो आप फटाक से सटाक से उसका जवाब दे सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक कर सकते हैं, अपने शेयर कर सकते हैं। और हाँ, अगर आज आपका बर्थडे चैनल में तो आप Crypto Point Hindi को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, क्योंकि शर्म किस बात की, भाई का चैनल है। हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए टेक केयर, and be safe.